है गाईज वेलकम बैक टू एंप्लिफायर कनेक्शन तो कैसे हो और जैसे कि मैंने अपडेट दिया था आप लोगों को फेस्बुक पे भी और मेरे वाटसप स्टेटस पे भी मैंने लगाई थी इसकी फोटो जो की अपना स्टीडियो एंप्लिफायर जो की 400 पलस 400 वोट का मै में बनाया है और यह specially एक बंदे के लिए बनाया है जिसको यह वृ जिम में लगाना जिम में बजाना है ठीक चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, तो जैसे कि आप सभी को पता है, अपना जो mono amplifier board है, 400 board का, वो इसके अंदर लगा हुआ है, तो आप इसके अंदर देख सकते हैं, एक board इधर fit किया है, और एक board इधर fit किया है, ठीक है, तो दो board अपने mono के हो गए, यानि के 400 plus 400 board stereo अपना amplifier ह हो गया, दूसरी चीज, जो main चीज इसके अंदर है, वो है अपना transformer, तो transformer आप देख सकते हैं, इसके अंदर कितना heavy और कितना तगड़ा transformer है, ये इसकी जो core है, वो काफी heavy है, और आप इसके अंदर देख सकते हैं, ये pure copper का अपना transformer है, जो की 45, 45, 16 amp का transformer है अपना, ठीक है, और pure copper के अंदर है, तो यहाँ पे अभी बात करते हैं, हम इसकी power supply की, तो power supply गाइज, इसके अंदर extra लगाने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि इसके अंदर पहले से ही power supply अपनी inbuilt है, इधर भी और इधर भी, ठीक है, दोनों के अंदर दो-दो capacitor लगे हुए है, जो कि अपने 10,000 microphone के रहते हैं, 100 volt के, और उसके अंदर भी 10,000 microphone और 100 volt के, ठीक है, तो इधर चलते हैं, अपनी speaker protection पे, तो speaker protection जो मैंने वीडि किया है, आप देख सकते हैं, ठीक है, और इसके अंदर जो heating sensor अगरा है, वो भी इसके अंदर लगा हुआ है, और रही बात, इसके components की, तो components देख सकते हैं, वही बिल्कुल टना टन मामला है, एक तम सब कुछ branded लगा हुआ है, और इसके अंदर से ये wire निकाल के, हमने protection के ल स्टीरियो, ठीक है, लेकिन इसके जो connection का है, वो हमने अब की बार अलग अलग किये हुए है, यानिके हर एक जो frequency है, अपनी high frequency, low frequency, mid और volume, तो volume को छोड़के, बाकी जितनी भी frequency है, उनके सभी के लिए अलग tone control हमने इसके अंदर लगाए हैं, ताकि मान लिया किसी बंदे के पास subwoofer है, और एक side को speaker चलाने है, तो एक side की base को वो बिल्कुल बंद कर सकता है, और एक side की base को खोल सकता है, वो खुद चूज कर सकता कि उसको कौन से channel से बेस जीए, कौन से channel से उसको, मतलब mid और high जीए, तो ये सारी चीजे मैं आपको दिखाता हूँ अभी इसके अंतर तो देख सकते हैं, आप मैंने 2 potentiometer इधर use किये हैं, 3, 4, 5 और एक 6 ठीक है, और ये master volume, master volume का एक साथ है, बाकी के जितने भी अपनी frequency हैं, वो सारी अलग-अलग मैंने इसकी कर दी हैं, ताकि एक अच्छा experience sound का हमें मिल सके, ठीक है, तो यहाँ पे वैसे तो इसके अंदर यह तो यह चीज़े हैं, इसके अंदर गाइज, तो हो सकता है, आपको पसंद आ रही होगी वीडियो, तो भाई देको लाइक तो जुरू ठोकना है, तो इनके लिए तो पावर सप्लाई हैं, वो Bluetooth के लिए यहाँ की जो पावर सप्लाई, यह भी हमने regulated power supply pure DC, यहाँ पे देख स बाकी यहाँ पे 78-12, 80-05 इसके अंदर लगी हुई है, ठीक है, यह मल्टी परपजे इसके अंदर से 12 वोल्ड भी निकलती है, और 0-5 भी निकलती है, ठीक है, तो इसके यहाँ से connection हो गए, ठीक है तो यह था इसके अंदर मोटा मोटा सा मामला, और इसके अंदर फैन यह सबूफर के लिए, यानि कि बनाना कनेक्टर के अंदर हमारा सबूफर कनेक्ट हो जाएगा, और इसके अंदर हमारे स्पीकर कनेक्ट हो जाएगे, तो यह था कुछ इसका मोटा मोटा सा हिसाब किताब, तो उमीद घरता हूँ, वीडियो आपको पसंद आई गई होगी, तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में इसकी साउंड टेस्ट के साथ तो गैस बबाइस टेक केर